Aadisha Creativity welcomes you. Aadisha Creativity हरदम ट्राई करती है कि आपको क्रिएटिव थिंग्स ला के दे। पहले आपने हमारे डांस परफॉर्मेंस देखे होंगे, फिर रेसिपीज़। इस बार हम ला रहे हैं Rubik's cube. So let's start with understanding the basics of the Rubik cube. तो Rubik Cube में सिक्स फेसेस होते हैं। ये है फ्रंट फेस, यह है राइट फेस, यह है लेफ्ट फेस, यह है बैक फेस, यह है टॉप और यह बेस। Rubik Cube में सिक्स कलर्स होते हैं। मेरे Cube में पर्पल के अपोजिट कलर है येलो, पिंक के अपोजिट कलर है ग्रीन और वाइट के अपोजिट कलर है ऑरेंज। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट स्टेप है कि हमें वाइट के अपोजिट जो कलर है वो लेना है। मेरे में वाइट के अपोजिट कलर है ऑरेंज, आपके में भी कोई डिफर कर सकता है। तो अब इसके बाद हम Cube को ऐसे प्लेस करेंगे जिससे जो वाइट कलर है उसको बॉटम में और जो वाइट के अपोजिट कलर है उसको टॉप में रखेंगे। और अभी हमें टॉप में एक प्लस बनाना है। तो प्लस इसी तरह का होगा जिसमें जो वाइट के ऑपोजिट कलर है ना वो सेंटर में रहेगा और वो बाउंड्री जो होगी ना वो वाइट कलर से हम फिल करेंगे। मतलब प्लस के अराउंड जो चार पीसेस रहेंगे उसे हम वाइट से फिल करेंगे। हमारे Rubik's Cube में हमारे पास कॉर्नर्स भी रहते हैं और एजेस भी रहते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट स्टेप है जिसमें हमें प्लस बनाना रहता है, तो हम सिर्फ एजेस को कंसिडर करेंगे, कॉर्नर्स को हम बाद में डील करेंगे। सो, जो फर्स्ट स्टेप है हम उसके उसमें सिर्फ एजेस और बाकी के स्टेप्स में हम कॉर्नर्स कंसिडर करते हैं। अभी हमें वाइट एज को सर्च करना पड़ेगा। तो मेरा जो फर्स्ट वाइट एज है मुझे यहाँ पे सामने मिल गया है। अभी मुझे इसे एक बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते ही वो ऑरेंज के राइट साइड में आ गया है। इसी टाइप से सारे एजेस को यहाँ पे लाना होगा। तो अब हम नेक्स्ट एजेस को सर्च करेंगे। तो ये देखिए मुझे एक एज मिल चुका है वाइट कलर का। अभी मुझे इसको टॉप में लाने के लिए just I have to rotate it clockwise direction. अब नेक्स्ट एज ढूंढना है हमने और जो मुझे मिल चुका है। अगर वो वाइट एज राइट या लेफ्ट साइड में होगा तो उसे हम एक बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा के कर सकते हैं। पर अभी ऐसे एज के लिए हमें फ्रंट फेस को पहले क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है एंड then हमें घुमाना पड़ेगा। पर अगर इसे देखने जाए तो अगर हम घुमाते हैं तो वो और एक डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसलिए हमें टॉप फेस को ऐसे रोटेट करना है जहाँ पे वो सुटेबली फिट हो जाए और फिर हमें उसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है।
हमें हमारा लास्ट एज ढूंढ रहा है। तो कभी कभी ना वो एजेस ना वाइट के मतलब बॉटम लेयर में वाइट के साथ भी हो सकते हैं। तो उसे हमें 180 डिग्री या तो क्लॉकवाइज या तो 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं, हम उसको ऊपर लेके जा सकते हैं। पर हमें पहले उस वाइट एज को सुटेबली प्लेस करना पड़ेगा, जहाँ पे वो वाइट एज नहीं है, हमें वहाँ पे उसे प्लेस करना है। तो हम पहले बॉटम लेयर को ऐसे घुमाएँगे एंड then we will इधर do one eighty degree clockwise और एंटी क्लॉकवाइज। तो इससे हमारा प्लस बन चुका है, जिसमें हमारे सेंटर में वाइट के जो ऑपोजिट कलर था ऑरेंज आ चुका है and in the boundary we have four white colour. करते करते कभी कभी कॉर्नर्स भी आ सकते हैं, तो इट इज़ ओके. तो मुझे अभी इसमें कॉर्नर नहीं आए हैं, तो अभी हमारा एजेस से प्लस बन चुका है, पर एजेस के थोड़ा सा कंसेप्ट बाकी है। तो जो हमने वाइट जो एजेस है उसके नीचे भी एक कलर रहता है। तो इस फ्रंट फेस में देखने जाए तो हमारे पास ग्रीन है, तो हमें वो ग्रीन के नीचे जो मिडल मिडल रो है उसमें भी एक ग्रीन ऐसे मैच करवाना है कलर, मतलब ग्रीन को साथ ग्रीन। तो इसलिए हमें जो मिडल रो और उसके नीचे मतलब बॉटम रो के दो, दोनों को एक साथ क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। इसे हम तब तक घुमाएँगे जब तक वो टॉप वाला कलर एंड then middle वाला कलर मैच नहीं होता। सो, अब स्टार्ट करते हैं हम घुमाना। तो ये घुमाया तो पिंक आया which is not matching, then blue which is also not matching and it is green. जब अब मैच हो जाता है, जो हम बॉटम और मिडल रो को घुमाते हैं, जब मैच हो जाएगा तब हम उस वाले इसको घुमाएँगे, मतलब इस केस में फ्रंट फेस को 180 डिग्री क्लॉकवाइज या 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। इससे जो वाइट कलर है वो बॉटम में चला जाएगा। अब नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं एज को, जिसके नीचे कलर है येलो। अब हमें मिडल फेस में भी मतलब मिडल रो में भी येलो लाना है, तो उसके लिए हमें बॉटम और मिडल रो को एक साथ घुमाना पड़ेगा जब तक वो येलो नहीं आ जाता। तो अब स्टार्ट करते हैं। Pink it's not matching, then it's yellow. अभी हमें उस फ्रंट फेस को 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज घुमाना है, इससे वो वाइट कलर बॉटम में चला जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे ब्लू है अभी, तो हमें मिडल में ब्लू लाना है। इसके लिए हमें दोनों बॉटम और मिडल रो को एक साथ घुमाना पड़ेगा जब तक वो बीच में ब्लू नहीं आ जाता। तो लेट्स स्टार्ट. ये देखिए इसमें जल्दी से ब्लू आ चुका है। तो अभी हमें इस फ्रंट फेस को 180 डिग्री रोटेट करना है, जिससे वो ऊपर वाला कलर यहाँ पे नीचे बॉटम में आ सके। देखिए ये आ गया है।
नाउ लास्ट यहाँ पे अभी पिंक है। पिंक का ऑलरेडी आ चुका है। कभी कभी नहीं आएगा तो हमें उसको वही प्रोसेस रिपीट करके इसे क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमा के इसको बॉटम में करना है। पीसेस पे अभी ध्यान मत दीजिए, वो रॉन्ग प्लेसमेंट हुआ है, पर वो क्यों हुआ है और कैसे ठीक करते हैं उसको मैंने आगे वीडियो में बताया। तो अभी हम कॉर्नर पीसेस को एडजस्ट करने में स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही हम अपना कॉर्नर पीसेस एडजस्ट कर देंगे तो हमारा बेस कंप्लीट हो जाएगा और बेस होते होते जो हमारा फ़र्स्ट लेयर है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे हमने एजेस ढूंढे थे, वैसे ही उसी टाइप से हम कॉर्नर्स भी ढूंढेंगे। तो मैं अभी कॉर्नर्स ढूंढना स्टार्ट करती हूँ। ये लिखो, मुझे अपना एक वाइट कॉर्नर मिल गया है। तो उस वाइट कॉर्नर के साथ और दो भी कलर्स हैं। तो इस केस में मेरे पास येलो और ग्रीन दो कलर्स है। तो हमें उस वाले पीस को, जो वो पीस है ना वाइट ग्रीन और येलो वाला जो पीस है, उसे हमें ऐसे प्लेस करना है जिसमें उस पीस के एक साइड में ग्रीन कलर का सेंटर कलर और और एक साइड में येलो कलर का सेंटर कलर। मैं इस केस की बात कर रही हूँ, उसे ऐसे प्लेस करना पड़ेगा जिसमें एक साइड में उसका ग्रीन कलर का सेंटर कलर हो और और एक साइड में येलो कलर का सेंटर कलर। देन हमारे पास एक फॉर्मूला है, वो हमें अप्लाई करना है। वो हमें तब तक अप्लाई करना है जब तक वो वाला पीस नीचे नहीं आता, और वो है clockwise left, anti clockwise right, clockwise left, anti clockwise right, clockwise left, anti clockwise right. तो अब अभी सोच रहे होगे कि पहले भी दो कॉर्नर्स बाकी थे और अभी भी दो कॉर्नर्स बाकी है। तो उसका रीज़न ये है कि मैं हमने अभी देखा कि वाइट के बाजू में दो और कलर्स रहते हैं, तो हमें उसको उसके सेंटर कलर के साथ मैच करना रहता है। तो जब हम एजेस बना रहे होते हैं तब वो जो वाइट आते हैं ना कलर, वाइट कॉर्नर्स आते हैं ना, वो उसके सेंटर कलर से मैच नहीं करते। इस केस में देखिए यहाँ पे वाइट के बाजू में ना येलो और ग्रीन है, तो वो येलो और ग्रीन उसके सेंटर कलर से मैच कर रहा है, so it is correct corner. तो कभी कभी जो कॉर्नर्स वो रॉन्ग लग जाता है तो हम जब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं ना वो यहाँ वहाँ चले जाते हैं। तो अब हम अपना नेक्स्ट कॉर्नर ढूंढना स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा हमारा नेक्स्ट वाइट कॉर्नर और उसके साथ जो दो कलर्स है, पर हम इसको जब बॉटम लेयर में होता है ना तो हम उसको सेंटर कलर से मैच नहीं कर सकते, तो इसीलिए हम उसे टॉप लेयर में ले जाते हैं और वो सेम फॉर्मूला होता है, clockwise left anti clockwise right. तब वो पीस ऊपर आ चुका है, तो इसलिए हम वो सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, मतलब उसके दो कलर्स देखेंगे जो है पिंक और पर्पल, और उसे उसकी सेंटर कलर से मैच करेंगे। तो पिंक उसको उस पीस को वहाँ पे सेटल करेंगे जहाँ पे एक सेंटर कलर पर्पल है और एक सेंटर कलर पिंक, और फिर वहाँ पे उसी पीस को वही फॉर्मूला रिपीट करेंगे, clockwise left anti clockwise right, और वो नीचे जा चुका है। मतलब अभी उस पीस के कलर करेक्ट प्लेसमेंट हुई है। तो पिछली बार कोई और वाइट पीस था वो रॉन्ग था, इसलिए वो चेंज हो चुका है।
हम नेक्स्ट कॉर्नर पीस के साथ भी सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। उसके दो कलर्स को उसके दो सेंटर कलर से मैच करेंगे, मतलब पिंक और येलो को उसके उस पीस को वहाँ पे लाएंगे जहाँ पे उनका सेंटर कलर होगा, और फिर वही प्रोसेस रिपीट करेंगे। Clockwise left, anti clockwise right, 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 clockwise left, anti clockwise right. तो इससे हमारा वो पीस नीचे आ चुका है और वो करेक्ट प्लेस हो चुका है। अब हमारा लास्ट कॉर्नर पीस बाकी है। तो हम जैसे देख सकते हैं कि जो वाइट कॉर्नर पीस के जो साथ जो दो कलर्स है ना, वो सेंटर कलर से मैच कर सक करते हैं, तो वैसा ही होना चाहिए। तो अब हम नेक्स्ट कॉर्नर पीस की तरफ जाते हैं, तो इसको हम सर्च करते हैं। तो ये रहा हमारा नेक्स्ट कॉर्नर पीस। उसके साथ जो दो कलर है वो है पर्पल और ग्रीन। तो हम उसको पीस को ऐसे सेटल करेंगे जहाँ पे एक सेंटर कलर पर्पल है और, और एक सेंटर कलर ग्रीन, जो अब अच्छे से प्लेस हो चुका है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में सेंटर कलर है ग्रीन और राइट में है पर्पल। और हम अभी सेम फॉर्मूला रिपीट करेंगे, clockwise left, anti clockwise right, clockwise left, anti clockwise right, clockwise left, anti clockwise right. तो इससे हमारे सारे पीस यहाँ पे बॉटम में पहुँच चुके हैं। तो देखा हमने बेस कंप्लीट कर लिया है और उसके साथ हमारा फर्स्ट लेयर भी कंप्लीट हो चुका है। देखिए सारे में pink pink, purple purple, green green, yellow yellow आ चुके हैं। तो अब हम, हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे कि जैसे हमने फर्स्ट लेयर किया वैसे हम सेकेंड लेयर कैसे करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share, subscribe and comment with your valuable feedback. Watch out for next part of video soon.